नमस्कार, मैं होरेशस आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो, Introduction of Fitter, हम आज आपके लिए basic Fitter Theory की क्लास लेके आए हैं और इसी तरीके से हम आपके लिए क्लास लेके आते रहेंगे, जिससे आप अपना Fitter फर्स्ट ईयर की थ्योरी कवर कर पाओगे इस वीडियो के माध्यम से। हर एक, एक वीडियो डेली आपके पास आती रहेगी। तो आइए हम चालू करते हैं। Introduction of Trade, हम आपके लिए बता दें कि Fitter Trade में इंट्रोडक्शन का क्या महत्व है और ट्रेड का क्या महत्व है। इंजीनियरिंग वर्कशॉप, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हो, यह आपका है इंजीनियरिंग वर्कशॉप। इंजीनियरिंग वर्कशॉप में Fitter एक कुशल कारीगर होता है जो मशीनों के पुर्जों जोड़ने में इस तरह सक्षम हो सक्षम होता है कि मशीनों की कार्य व्यवस्था सुचारू रूप से चलती रहे। यह एक Fitter का कार्य होता है जो इंजीनियरिंग वर्कशॉप में कार्य करता है। जिस तरीके से आप वीडियो पर देख पा रहे हो, यह सभी Fitter के वर्कर्स हैं। और हम चलते हैं अब नेक्स्ट इंस्टीट्यूट। यह हमारा क्या होता है? यह आईटीआई का इंस्टीट्यूट होता है। Fitter का दो वर्षीय कोर्स राजकीय आईटीआई या निजी संस्थान में करवाया जाता है, जो हमारा एससीवीटी या एनसीवीटी के अंतर्गत आते हैं। ये हमारे दो इंस्टीट्यूट होते हैं, सरकारी और प्राइवेट। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, यह आपका होता है गवर्नमेंट आईटीआई और यह आपका होता है प्राइवेट आईटीआई। दोनों की मान्यता सेम होती है। और इसी तरीके से हम आप देख पाओगे यहाँ एडमिशन क्वालिफिकेशन, आप आईटीआई में एडमिशन कैसे ले पाओगे? टेंथ या ट्वेल्थ आपके पास हो विद साइंस के, तो आप इसमें दो वर्ष का कोर्स कर पाओगे। Technical field, primary skill, secondary skill और हाई स्किल, यह हमारा होता है एक Fitter कारीगर के लिए। यह सारी चीज़ों का ज्ञान होना चाहिए और जब भी आप एडमिशन ले लोगे तो आपके लिए इन सारी चीज़ों का ज्ञान ट्रेनिंग के माध्यम से दिया जाएगा। तो आइए हम बताते हैं आपके लिए प्राइमरी स्किल। प्राइमरी स्किल क्या होता है? प्राथमिक निपुणता। Fitter को प्राथमिक निपुणता की श्रृंखला में जोड़ते हुए निम्नलिखित मूल बेसिक कार्य में निपुण करना है, जैसे समस्त हैंड टूल तथा कटिंग टूल का प्रयोग करना, जो हम आपके लिए स्क्रीन के माध्यम से दिखा रहे हैं। यह आपके होते हैं tool. Use of all hand tool and cutting tool. इसके अंतर्गत इसमें हैंड टूल्स और कटिंग टूल्स दिखाए जाएंगे, जो आप इन्हें आईटीआई में जाने के बाद यूज करोगे और इनसे ज्ञान प्राप्त कर पाओगे। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, मार्किंग टूल, यह हमारे होते हैं order caliper, divider, scale, try square. इन सभी की सहायता से हम मार्किंग कर सकते हैं किसी जॉब पर। ये हमारा होता है हेक्सा। किसी जॉब को दो भागों में बांटने के लिए हम हेक्सा का प्रयोग करते हैं, जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो। यह हमारा हेक्सा होता है। यह हमारे आते हैं प्राइमरी स्किल के अंतर्गत। यह हमारी होती है टाइप्स ऑफ रीमर। ये हमारी रीमर होती हैं, इनका हम यूज करते हैं। यह होता है हमारा ग्राइंडिंग। ग्राइंडिंग का भी हम यूज करते हैं, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हो। यह होता है हमारा सोल्डरिंग और यह होता है हमारा ब्रेचिंग, जिसमें आप फिलर मेटल की एक रॉड होती है, आपका जॉब होता है, फ्लेम होती है, वेल्डिंग टॉर्च होती है। इन तीनों उपचारों की सहायता से आप ब्रेजिंग कर पाओगे, जॉब और वर्क पीस को आप जोड़ पाओगे। उसके बाद आता है फाइलिंग। फाइलिंग से हम किसी जॉब को कटिंग करते हैं, स्मूथ करते हैं, सतह को समान करते हैं। यह होता है हमारा फाइल कार्ड, जो फाइलों के साथ दिया गया है। जबकि हमारे फाइलों के दांतों में अगर चिप्स फंस जाते हैं तो हम फाइल कार्ड की सहायता से चिप्सों को निकालते हैं। आप देख रहे हो ड्रिलिंग। ड्रिलिंग से हम किसी भी जॉब में होल करने के लिए, सूराख करने के लिए यूज किया जाता है ड्रिलिंग मशीन। आप देख रहे हो स्क्रैपिंग। किसी भी जॉब की सतह पर दाग धब्बे स्क्रैप की सहायता से हम मिटा सकते हैं। आता आपका थ्रेडिंग। किसी भी नट बोल्ट पर या किसी रॉड पर हमें चूड़ियाँ काटनी हो तो इस तरीके से हम काटेंगे, वह हमारा कार्य होता है प्राइमरी स्किल का। अब आप देख रहे हो रिवेटिंग। यह रिवेटिंग क्या है? किसी दो पार्ट को जोड़ने के लिए रिवेटिंग का यूज किया जाता है। हैंड है, सेंक है, टेल है, यह रिवेट के भाग होते हैं। यह हमारा बॉल पेन हैमर की सहायता से हम रिवेटिंग की जाती है।
जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो, शॉप हेड, ओरिजिनल हेड, इसका ओरिजिनल हेड नीचे वाला है और शॉप हेड हमने जैसा कि आप डाई के माध्यम से देख रहे हो कि यह हैमर और डाई के द्वारा इसका शॉप हेड बनाया जाता है। फोर्जिंग, फोर्जिंग क्या होती है? किसी भी गर्म मेटल को सेफ किसी भी गर्म <clears throat> job की शेप चेंज करने के लिए उसको पहले लाल गर्म हॉट किया जाता है, उसके बाद उसके ऊपर से वजन रखकर, वेट रखकर उसकी पोजीशन आकार चेंज किया जाता है, उसे हम फोर्जिंग कहते हैं। ये थे आपके प्राइमरी स्किल, जो आपके लिए इन सब चीज़ों का ज्ञान होना अति आवश्यक है। तो आइए चलते हुए हम द्वितीय निपुणता सेकेंडरी स्किल, द्वितीय निपुणता सेकेंडरी स्किल क्या होते हैं, इनका कार्य क्या होता है। द्वितीय निपुणता प्राप्त करने के लिए निम्नलिखित सहायक ट्रेड के विषय में ज्ञान होना अति आवश्यक है, जैसे शीट मेटल कार्य, शीट मेटल वर्क, या आपने कंपनियों में, घरों में, फैक्ट्रियों में लगा हुआ देखा होगा, यह सभी चद्दरों के बने हुए होते हैं। आपके संदूक है, बाल्टी है, बक्से हैं, यह सभी शीट मेटल वर्कर्स के अंतर्गत आते हैं, जो इनका यह कार्य होता है। तो यह होता हमारा सेकेंडरी निपुणता का। यह हमारी वेल्डिंग है, वेल्डिंग आपने काफ़ी देखी होगी। यह हमारा दो पार्टों को जोड़ने के लिए वेल्डिंग का यूज किया जाता है। ब्लैक स्मिथी शॉप में इसका वेल्डिंग का यूज किया जाता है। ब्लैक स्मिथी शॉप क्या होती है? यह हमारा एक लोहारगिरी का वर्क होता है, जो भट्टी में गर्म करके किसी जॉब की आकार को, शेप को चेंज किया जाता है। यह हमारा ब्लैक स्मिथी के अंतर्गत आता है। हीट ट्रीटमेंट, किसी भी जॉब को, किसी भी मशीन को के पार्ट को लाल हॉट गर्म करके उसकी हीट ट्रीटमेंट टेम्परेचर को घटाया बढ़ाया भी जाता है। यह हमारा हीट ट्रीटमेंट के उसमें उपचार के अंतर्गत आता है। तो आइए हम चलते हैं तीसरे पॉइंट की तरफ, जो है हमारा हाई स्किल, उच्च निपुणता। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो, उच्च निपुणता हाई स्किल का कार्य क्या होता है। इस श्रृंखला में Fitter कारीगर पूर्ण रूप से एक क्षेत्र को पकड़कर उच्च निपुण हो जाता है। वह कारीगर उस व्यवसाय में पूर्णतया सफल हो जाता है। जैसे किसी Fitter का अनुभव पाँच से दस वर्ष का हाइड्रोलिक पंप रिपेयर का है तो वह कहा जाता है वह इस लाइन में पूर्णतया निपुण फुल स्किल मैन हो जाता है। अगर आपके पास दस, पाँच से दस वर्ष या तीन से पाँच वर्ष का किसी भी एक फील्ड में एक्सपीरियंस बन जाता है तो आप फुल Fitter मैन बन जाते हो। आइए हम चलते हैं टाइप्स ऑफ Fitter. Fitter हमारे कितने प्रकार के होते हैं? टाइप्स ऑफ Fitter, कार्य के अनुसार Fitter विभिन्न प्रकार के होते हैं। जैसा कि आप देख रहे हो, जनरल Fitter या बेंच Fitter, यह हमारे होते हैं लेथ मशीन पर या वाइस और बेंच पर जो कार्य करते हैं वह हमारे होते हैं जनरल Fitter या बेंच Fitter. उसके बाद में दूसरे होते हैं हमारे पाइप Fitter. पाइप Fitter का कार्य क्या होता है, तो आइए हम आपके लिए बेंच Fitter के बारे में डिटेल से बताने की कोशिश करते हैं। जैसा कि नाम से विदित होता है कि बेंच Fitter अर्थात बेंच पर कार्य करना, वो फिटिंग करना, बेंच Fitter के हाथ से कार्य करना पड़ता है, वह हैंड टूल अत्यधिक प्रयोग करने पड़ते हैं। बेंच Fitter को अधिकतर कार्य रेती से करना पड़ता है। इसके अतिरिक्त उसे hacksawing, drilling, reaming, tapping, threading के साथ साथ कटिंग टूलों की ग्राइंडिंग, उनका प्रयोग, सूक्ष्ममापी यंत्रों का उपयोग करने का ज्ञान अनिवार्य है। यह सभी हमारे बेंच Fitter के अंतर्गत आते हैं, जनरल Fitter के अंतर्गत आते हैं। तो आइए अब हम बताते हैं आपके लिए पाइप Fitter का क्या महत्व है, कैसे कार्य करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हो प्लम्बर, आपने प्लम्बर का नाम तो सुना ही होगा। पाइप Fitter को हम प्लम्बर भी कहते हैं, जो घरों में पानी की पाइप लाइन व गैस पाइपलाइन को जोड़ने का कार्य व अन्य पाइपलाइन का कार्य व उनकी मरम्मत करना आदि पाइप Fitter की कुशलता होती है। यह हमारा आते हैं प्लम्बर की श्रेणी में। आप देख रहे हो फैब्रिकेशन Fitter. फैब्रिकेशन Fitter का क्या कार्य होता है? फैब्रिकेशन Fitter धातु की चादरों को रिवेटिंग द्वारा जोड़ों के अनुसार कई चीज़ों का निर्माण करना फैब्रिकेशन कहलाता है और जो उनका निर्माण करता है उसे फैब्रिकेशन Fitter कहते हैं। इस प्रकार के Fitter सीट मेटल द्वारा ट्रंक, बर्तन, बाल्टी व संदूक, डब्बा, अन्य जरूरी सामान रखने के बॉक्स का निर्माण करता है। वह हमारा फैब्रिकेशन Fitter के अंतर्गत आता है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो। आइए चलते हैं हम पॉइंट चौथे की तरफ, जो है हमारा डाई Fitter. डाई Fitter का कार्य क्या होता है? यह हमारी थ्रेड काटने वाली डाई होती है और दूसरी डाई हमारी होती है जो हम आपके लिए बताने जा रहे हैं। डाई के द्वारा आजकल अलग लगभग सभी वस्तुओं का निर्माण किया जाता है। वस्तु के साइज के अनुसार व उसके माप के अनुसार ही डाई का निर्माण किया जाता है। डाई के द्वारा उत्पादन में वृद्धि होती है। डाई के द्वारा कम समय में अधिक उत्पादन तैयार किया जाता है। डाई का निर्माण व उसकी मरम्मत और रख रखाव का कार्य डाई Fitter करता है। तो यह हमारी थी डाई की कुछ इंफॉर्मेशन। आप यहाँ देख रहे हो मेंटेनेंस Fitter. मेंटेनेंस Fitter का क्या कार्य होता है और यह कार्य कैसे करता है, मेंटेनेंस क्या होता है, आइए हम जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। किसी भी बंद पड़ी मशीन व अन्य कार्य जो किसी मरम्मत की वजह से रुकी रुका हो और उसे दोबारा चालू करना मेंटेनेंस कहलाता है। और उस कार्य को रोकने वाले को या उसकी मरम्मत करने वाले को मेंटेनेंस Fitter कहते हैं। आपकी कोई मशीन है, काफ़ी वर्षों से रुकी पड़ी है, आप उसको रिपेयर करोगे, ठीक करोगे, पुर्जे को ला के डालोगे, वह एक चालू हो जाएगी। तो आपने क्या किया, उसका मेंटेनेंस किया और उसकी देख रेख में सही देख रेख की, वह आपने चालू कर दी। तो यह हमारा होता है मेंटेनेंस Fitter का कार्य। आइए अब हम चलते हैं असेंबली Fitter. असेंबली Fitter का क्या कार्य होता है? किसी भी मशीन को अलग-अलग पुर्जों को जोड़ना असेंबली Fitter का कार्य होता है। जैसे आपकी मोटरसाइकिल है, कार है, साइकिल है, इन सभी के पुर्जे अलग-अलग कंपनियों से बन के आते हैं और यह एक असेंबली Fitter के पास आते हैं। वह इनको सभी को पुर्जों को जोड़ना असेंबल Fitter के अंतर्गत आता है। जो इन फिटरों को पुर्जों को जोड़ता है वह हमारा आता है असेंबली Fitter के अंतर्गत। अगर दोस्तों आशा करता हूँ यह वीडियो आपके लिए पसंद आई होगी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो <clears throat> आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि आपके पास हर एक, एक वीडियो की नोटि-, नोटिफिकेशन पहुंच सके। तो आइए आपसे मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye, thank you.